संसद की सुरक्षा में सेंधमारी के मामले में दिल्ली पुलिस ने छठे आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। इसका नाम महेश कुमावत है, जो राजस्थान के नागौर जिले का रहने वाला है। महेश भी 13 दिसंबर को दिल्ली आया था। इसी दिन दो शख्स दर्शक दीर्घा से लोकसभा कक्ष में कूदे थे। मामले का मास्टरमाइंड lalit jha दिल्ली से भागकर राजस्थान में महेश के घर पर ही छिपा था। महेश कुमावत भी इस पूरी साजिश का हिस्सा रहा है। दिल्ली पुलिस ने आरोपी महेश को अदालत में पेश किया। पुलिस सूत्रों ने बताया कि शुरुआत में गिरफ्तार किए गए चारों आरोपियों के मोबाइल नष्ट करने में महेश भी ललित के साथ शामिल था। महेश नीलम देवी के भी लगातार संपर्क में था। नीलम को संसद के बाहर विरोध प्रदर्शन करने के लिए गिरफ्तार किया गया था, जबकि समूह के दूसरे सदस्य लोकसभा में एंट्री कर रहे थे। ललित ने गुरुवार को नई दिल्ली इलाके के पुलिस स्टेशन में सरेंडर कर दिया था। ललित की गिरफ्तारी शुक्रवार को दर्ज की गई। महेश के चचेरे भाई कैलाश से भी पूछताछ की गई, लेकिन पुलिस ने अब तक उसे गिरफ्तार नहीं किया है। दरअसल 13 नवंबर को sagar sharma और मनोरंजन डी शून्यकाल के दौरान गैलरी से लोकसभा कक्ष में कूदे थे। ये अपने जूतों में स्मोक केन लेकर गए थे, जहां उन्होंने पीला धुआं छोड़ा और नारे लगाए। बाद में सांसदों ने उन्हें पकड़ लिया था। लगभग उसी समय दो अन्य आरोपी अनमोल शिंदे और नीलम देवी ने संसद परिसर के बाहर तानाशाही नहीं चलेगी चिल्लाते हुए कैनों से रंगीन धुआं छोड़ा था। इन सभी को गिरफ्तार कर मामला दर्ज कर लिया गया है।